हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी, welcome है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, एनसीवीटी के जो थ्योरी वाले छात्र हैं उन लोगों का जो कोपा वाले और इलेक्ट्रीशियन, उसके अलावा भी जो बड़े बड़े ट्रेड्स हैं जिनकी अभी तक थ्योरी की परीक्षा नहीं हुई है, उसका अपडेट्स आ गया है और उसका जो है टाइम भी बता दिया है डीजीटी ने कि कब परीक्षा होगी, उसका टाइम और डेट दोनों आ चुका है। मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ क्योंकि सारे स्टूडेंट जो बड़े बड़े ट्रेड्स के हैं उनकी अभी तक परीक्षा नहीं हुई थी और सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे। तो फिफ्थ फेज में जो परीक्षा होगी वो आप ही लोग की होगी, आप लोग देख लीजिए कब होगी परीक्षा, सारा कुछ डिटेल्स आ चुका है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा क्योंकि आगे जो भी अपडेट आएगी मेरे चैनल के माध्यम से आपको जानकारी मिल जाएगी। फ्रेंड्स, आप लोग कमेंट सेक्शन में अपने अपने स्टेट का नाम जरूर बता दीजिएगा और भी कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और नोटिस को डाउनलोड कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है आप लोग के फिफ्थ फेज का जो हमारे पास अपडेट आ चुका है, जो कि मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ। सो फ्रेंड्स, आप लोगों को पता होना चाहिए कि फोर्थ फेज तक की जो परीक्षा थी वो आ, कुछ परीक्षा वो समाप्त हो चुकी है और कुछ परीक्षाएं अभी चल रही हैं। जैसे कि आप लोग को पता होगा कि थर्ड फेज तक की परीक्षा जो थी वो समाप्त हो चुकी है। चौथा फेज जो था फ्रेंड्स वो 21 तारीख का था। 21 तारीख से एक परीक्षा स्टार्ट है और वो परीक्षा अभी चल रही है। लेकिन इतनी जो भी चार फेज तक जो भी परीक्षा चली है वो ऐसे ऐसे ट्रेड्स की परीक्षा ली गई है जिसमें कि बहुत कम स्टूडेंट हैं। आप लोगों को पता होना चाहिए। जैसे कि किसी ट्रेड्स में दस स्टूडेंट हैं, किसी ट्रेड्स में बीस हैं, किसी में चालीस है, इस तरीके से बहुत कम कम स्टूडेंट हैं और उसी ट्रेड्स की परीक्षा डीजीटी ने सबसे पहले करवाई है। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि कंप्यूटर की उतनी व्यवस्था नहीं थी। तो पहले जो है डीजीटी चाहती थी कि पहले कम स्टूडेंट की परीक्षा ली जाए, जिस जिस ट्रेड में कम स्टूडेंट है उसकी परीक्षा पहले ली जाए ताकि डीजीटी को भी एक अनुभव मिल जाए कि परीक्षा किस तरीके से जो है वो हो रही है, कंप्यूटर पूर रहे हैं या फिर नहीं, कंप्यूटर की कमी हो रही है, कितना कंप्यूटर और चाहिए, ताकि उनको और थोड़ा सा टाइम मिल जाए। क्योंकि अगर बड़े बड़े ट्रेड्स का जो है सबसे पहले एग्ज़ाम्स करा देते डीजीटी, उसमें जिसमें कि बहुत ज़्यादा हज़ारों लाखों में स्टूडेंट हैं, तो उसमें जो है दिक्कत आ जाती। तो इसलिए छोटे छोटे ट्रेड्स की परीक्षाएं ली गई हैं। लेकिन फ़िलहाल में जो है बड़े ट्रेड्स की अब जो है आ चुकी है बारी। अभी जो है बहुत सारे छोटे छोटे ट्रेड्स की परीक्षा ख़त्म हो चुकी है। अब जिसमें अधिकतर स्टूडेंट हैं, जो कि स्टूडेंट नीचे हमेशा कमेंट सेक्शन में पूछते रहते हैं, कोपा वाले या फिर इलेक्ट्रीशियन वाले, उन सभी का जो है अपडेट्स आया है। तो आप लोग जो है सभी स्टूडेंट जितने भी ट्रेड्स वाले हैं सभी जो वीडियो को अंत तक देखते रहिए। सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हो, बताया गया है कि the fifth phase schedule of CBT is scheduled from 27 to 29 जनवरी, यानी कि अगली जो फिफ्थ फेज की परीक्षाएं जो होने वाली हैं वो 27 से 29 जनवरी के बीच में होंगी। 27 से 29 तक में।
होंगी। यहाँ पे साफ साफ लिख दिया गया है जो कि सीबीटी परीक्षाएं होंगी। उसके बाद यहाँ पे बता दिया गया है for electrician and COPA trades. जी हाँ, यानी कि इलेक्ट्रिशियन और कोपा ट्रेड्स के लिए है। आगे और भी अगर ट्रेड्स का नाम आएगा तो मैं ज़रूर बताऊंगी। अभी फ़िलहाल में ये बताया गया, आप लोग सभी स्टूडेंट, चाहे आप इलेक्ट्रिशियन के हों या ना हो, कोपा से हो या ना हो, तब भी वीडियो को अंत तक देखिएगा, थोड़ा सा धैर्य बना के, ताकि आप लोग के बारे में भी मैं जानकारियाँ दूंगी। इसके अलावा जो ट्रेड्स हैं उसके बारे में मैं ज़रूर बताऊंगी। उसके बाद आप दोस्तों यहाँ पे बता दिया गया है कि इंश्योर और द अरेंजमेंट, यानी कि सारे अरेंजमेंट जो हैं, आप दोस्तों यहाँ पे बता दिया गया है सारे अरेंजमेंट जो है वो परीक्षा टाइम से पहले पहले जो है वो अरेंज किए जा रहे हैं। और यहाँ पे साफ साफ बता दिया गया है कि पच्चीस एक दो हज़ार इक्कीस को जो है वो सारे जो है जितने भी सेंटर्स होंगे या फिर जितनी भी परीक्षा ली जाएगी सारे जगह जो है वो ईमेल्स भेज दिए जाएंगे, या फिर वहाँ पे फ्रेंड्स जितनी भी परीक्षाएं ली जाएंगी आईटीआई सेंटर पे वहाँ पे उनको सूचित कर दिया जाएगा नोटिस के द्वारा। डीजीटी जो है नोटिस भेज देगी और जो है सारी जानकारियाँ दी जा रही हैं। अभी अभी तो फ़िलहाल में फेज़ फोर की परीक्षाएं चल ही रही हैं, तो जैसे ही फेज़ फोर की परीक्षा ख़त्म हो जाएगी, छब्बीस तक में फेज़ फोर की परीक्षा ख़त्म हो जाएंगी, तभी सत्ताईस से स्टार्ट होगा जो कि फेज़ फाइव की परीक्षा होगी। यहाँ पे दे दिया गया है, आप देख सकते हो कि each government ITI, SCVT या NCVT has to participated in mock test, यानी कि यहाँ पे चाहे आप एससीवीटी के स्टूडेंट हो या एनसीवीटी, दोनों के लिए है। अगर एससीवीटी के स्टूडेंट हैं तो उनके लिए भी सत्ताईस से उनतीस तक में जो है कोपा और इलेक्ट्रीशियन की परीक्षा होगी, और एनसीवीटी के स्टूडेंट हैं तो उनके लिए भी है, उनका भी जो है इलेक्ट्रीशियन और कोपा का सत्ताईस से उनतीस तक में जो है परीक्षाएं ली जाएंगी। और यहाँ पे बता दिया है कि पार्टिसिपेट इन मॉक टेस्ट, यानी कि मॉक टेस्ट जो आप लोग का नीमी ऐप पे करवाया जा रहा है उस पर भी आप लोग ज़रूर पार्टिसिपेट करिए ताकि आप लोग को परीक्षा में कोई भी दिक्कत ना हो। इसीलिए वो ऐप बनाया गया है जो निमी ऐप है, खास करके आप लोगों के लिए, क्योंकि एग्ज़ाम्स में जो है बहुत ज़्यादा दिक्कतें आ रही है स्टूडेंट को, तो आप लोगों को ना आए इसलिए यहाँ पे साफ साफ हर एक बार लिखा जा रहा है कि मॉक टेस्ट में ज़रूर पार्टिसिपेट करें सभी स्टूडेंट, चाहे आप एस सी बी टी को एन सी बी टी, सभी स्टूडेंट, ताकि आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम्स ना आए। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो जानकारियाँ दी गई थी कि कोपा और इलेक्ट्रीशियन की परीक्षा तो 27 से 29 तक में ली जाएगी। उसके अलावा जो स्टूडेंट हैं जो कोपा और इलेक्ट्रीशियन के अलावा जिनकी परीक्षा नहीं हुई है, सबसे पहले तो आप लोग जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा कि कौन-कौन से और ऐसे ट्रेड्स वाले स्टूडेंट हैं जिनकी परीक्षा अभी तक नहीं हुई है, उनका time table नहीं आया है, उनके बारे में कोई जानकारी नहीं हुई है। और स्टेट का नाम भी बता दीजिएगा ताकि मैं आप लोग के साथ शेयर कर सकूँ आपके अपडेट्स। सो, इसके अलावा जितने भी ट्रेड्स हैं उनतीस तक जो परीक्षाएं ली जाएंगी फ्रेंड्स, यहाँ तो पहले तो ये निकल के आ चुकी है कि सत्ताईस से उनतीस तक कोपा इलेक्ट्रीशियन की होगी। उसके बाद उनतीस के बाद तीस तीस से जो है स्टार्ट होगा या फिर इकतीस से, या फिर मैं आप लोग को बोल देती हूँ कि फरवरी भी चला जा सकता है। मैंने एक वीडियो भी बनाया था इस पर, मैंने बोला था कि फरवरी में भी परीक्षाएं ली जाएंगी क्योंकि जनवरी में कंप्लीट नहीं हो पाएंगी। अभी बहुत सारे हैं, अगर कोपा और इलेक्ट्रिशियन का हो जाता है तब भी बहुत सारे फीटर वाले, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे बचे हुए हैं जिनकी अभी तक कोई भी जानकारियाँ नहीं है, ना ही time table आया उनका, ना ही कोई जो है उनका हाल टिकट के बारे में जानकारी आई है, कुछ भी जो है ईमेल्स नहीं आए, नोटिस डीजीटी ने कुछ नहीं भेजा है। तो उनका जो है फरवरी में होने के चांसेस हैं, यानी कि उनतीस तक तो हो ही जाएगा, तो बच गया जनवरी में तीस और इकतीस, दो ही दिन बच गया है। अगर उन दो दिनों में डीजीटी अगर कोई time table निकाल देता है, क्योंकि इस बार जो है डीजीटी टाइम की पूरी तरीके से वैल्यू दे रहा है, क्योंकि एक दिन का भी बीच में भी अगर कोई टाइम बच जा रहा है तो उसमें एग्जाम्स करा दिए जा रहे हैं। तो बीच में दो दिन का एग्जाम बचता है जनवरी का, जो कि तीस और इकतीस है। अगर उन दोनों में कोई time table आएगा तो मैं ज़रूर शेयर करूँगी, अगर नहीं आया तो अब डायरेक्ट जो है फरवरी में परीक्षा होगी। इसके अलावा जितने भी स्टूडेंट हैं आप लोग निश्चिंत रहिए, फरवरी में जो time tables निकलेंगी आप लोगों की सिक्स्थ फेज़ की। अभी तक सिक्स्थ फेज़ की कोई भी नहीं जानकारी आई है, अभी फिफ्थ फेज़ की ही है और ये परीक्षा की पूरी तैयारियाँ की जा रही हैं। सो आप लोग जितने भी स्टूडेंट हैं उनकी परीक्षा जो है वो अब फरवरी में की जाएंगी। तो आप लोग धैर्य बना के बैठे रहिए और आप लोग जो है तैयारियां भी करते रहिएगा, तैयारियां बिल्कुल भी मत छोड़िए और मॉक टेस्ट बिल्कुल भी मत छोड़िए। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है अभी फ़िलहाल के लिए मॉक टेस्ट, जिसमें भी कि आप लोग पार्टिसिपेट करते रहिएगा। निमी ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए और वहाँ से जो है जितने भी क्वेश्चन, बहुत सारे स्टूडेंट ये भी क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि जो निमी ऐप पे जो क्वेश्चन आ रहे हैं क्या वही एग्जाम्स में आएंगे। जी हाँ, उसी तरीके के आ रहे हैं, सेम तो नहीं आ सकता, सेम वहाँ पे जो क्वेश्चन वही तो नहीं दे सकती है, थोड़ा बहुत उसमें चेंजेस कर दिए जा रहे हैं, लेकिन वही सारे क्वेश्चन आ रहे हैं। तो आप लोग को ईजी हो जाएगा अगर आप लोग मॉक टेस्ट देते हैं तो। सो फ्रेंड्स, यही अपडेट था जो कि आप लोग के साथ शेयर करना था। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि कोई भी अपडेट आएगी जैसे ही इसकी जो अपडेट्स आएगी सत्ताईस से उनतीस तक की time table भी जारी किया जाएगा, तो मैं आप लोग के साथ शेयर कर दूंगी। तो चलिए आज इतना ही, thank you.